नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का study shala 2.0 के मैथ की क्लास में। दोस्तों देखिए, मैथ की एक श्रृंखला चल रही है हमारी और उसके तहत मैथ की आज नौवीं क्लास है और आज हम लोग प्रतिशत शुरू करने वाले हैं। देखिए, प्रतिशत इसलिए शुरू किया जा रहा है ताकि प्रतिशत से ज़्यादा प्रश्न बनते हैं और इसी प्रतिशत से आपको लाभ, हानि, ब्याज ये सारी चीजें मिलने वाली हैं। ठीक है, तो पहले हम लोग प्रतिशत पढ़ लेते हैं, उसके बाद लाभ हानि भी हमारा कवर हो जाएगा। बहुत सारी चीजें हैं जो इसी से जुड़ी हुई हैं, तो पहले हम लोग जहां से ज्यादा प्रश्न आते हैं उसको एक बार कवर कर लेते हैं। ठीक है, उसके बाद फिर से पीछे आएंगे हम लोग घूम करके और सरलीकरण है और ये सारी चीजें हम लोग सीख लेंगे। ठीक है, तो मैं जो है प्रतिशत को बेसिक से समझाऊंगा आप लोगों को और उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ जाएगा। और बिल्कुल अगर समझ में आ जाएगा तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि आपको ये क्लास समझ में आई है। चलिए अब हम लोग आगे चलते हैं और आज की क्लास शुरू करते हैं। तो जितने भी हमारे साथी हैं वो लोग एक बार क्लास को लाइक कर दें और अपने दोस्तों को शेयर जरूर कर दें। और दोस्तों देखिए, करंट अफेयर्स की क्लास रेगुलर चल रही है, hindi की भी क्लास चल रही है, हफ्ते में तीन दिन चलेंगी और जो है सीडीपी की क्लास भी आपको जल्दी ही मिल जाएगी, वो भी नोट्स के थ्रू मिलेगी, तो कम समय में ज्यादा चीजें आपको बता दिया जाएगा। ठीक है, तो देखिए आइए हम लोग आज शुरू करते हैं प्रतिशत percentage. ठीक है, आज हम लोग percentage पढ़ने वाले हैं। अब सबसे पहले आप प्रतिशत का अर्थ समझ लीजिए, उसके बाद हम बताएंगे कि इसमें कैसे कैसे आपको सवाल बनने वाले हैं। ठीक है, देखिए इसको अगर आप तोड़ेंगे तो दो भाग आपको मिलेगा, एक होगा प्रति और दूसरा होगा शत। ठीक है, तो एक होगा प्रति और दूसरा होगा शत। तो प्रति का क्या होता है? प्रत्येक, और शत का होगा सौ। ठीक है, मतलब प्रत्येक सौवां भाग। ठीक है, प्रत्येक सौवां मतलब सौ में से शत में से प्रति मतलब एक, सौ में से एक। तो आप जानते हैं, आपने भिन्न में पढ़ा है कि सौ में से एक को कैसे लिखना है। एक सेब ले लीजिए, इसके आप सौ टुकड़े कर डालिए, ठीक है, और इसमें से एक टुकड़ा आप ले लीजिए, तो कैसे लिखेंगे आप? कुल टुकड़े को नीचे लिखा जाता है और जितना इसमें से लिया जाता है उसको ऊपर, मतलब कि एक बटे सौ को ही हम क्या कहेंगे? प्रतिशत कहेंगे। ठीक है दोस्तों, एक बटे सौ को ही प्रतिशत कहा जाएगा, मतलब कि एक बटे सौवां भाग क्या होगा? प्रतिशत होगा। ठीक है, इसी को हम एक बटे सौवां भी कह सकते हैं। ठीक है, या एक बटे सौवां नहीं, सौवां भाग भी कह सकते हैं। सौवां का मतलब ही वही होता है कि एक बटे सौ। ठीक है, तो ये आप समझ गए कि प्रतिशत क्या होता है। प्रतिशत मतलब सौ में से प्रत्येक, मतलब एक बटे सौ को हम क्या कहेंगे? प्रतिशत कहेंगे। ठीक है दोस्तों, ये होती है आपके प्रतिशत की अवधारणा कि प्रतिशत होता क्या है। प्रतिशत मतलब एक बटे सौ। ठीक है, अब आगे चलिए, आगे देखते हैं कि प्रतिशत को भिन्न में कैसे बदलना है। अगर मैं कहूं कि 25 प्रतिशत दिया हुआ है, अब आप इसको भिन्न में बदल दीजिए, तो आपको कुछ भी नहीं करना है दोस्तों।
अभी हमने बताया कि प्रतिशत का मतलब कितना होता है, एक बटे में सौ। बेसिक एकदम समझिए, इस प्रतिशत का सीधा सा मतलब है कि एक बटे सौ। तो अगर इसको हम भिन्न में बदलें तो इसी प्रतिशत का, इस प्रतिशत का मतलब कितना, अभी हमने बताया प्रतिशत का मतलब एक बटे सौ। तो अगर हम प्रतिशत की जगह एक बटे सौ लिख दें तो काम बनेगा कि नहीं, बिल्कुल बन जाना चाहिए। मतलब पच्चीस गुणे एक बटे अगर हम सौ कर दें तो हो जाएगा कि नहीं, भिन्न में बदला, ये हो गया पच्चीस बटे में सौ। ठीक है, तो क्या करेंगे, पच्चीस एक कम पच्चीस और पच्चीस चौके सौ बराबर एक बटे चार। यही आपका क्या हो गया, प्रतिशत जो था ये आपका देखिए भिन्न में बदल गया और यही आपका उत्तर हो गया। देखिए आप लोगों की परीक्षा में इस तरीके के साधारण प्रश्न बिल्कुल पूछे जा सकते हैं, उसमें कोई कहने वाली बात है ही नहीं, क्योंकि एग्जामिनर को पता है कि परीक्षा में किस किस स्तर के विद्यार्थी बैठे हैं। ठीक है, एग्जामिनर को बिल्कुल पता है कि यहाँ पर वो भी विद्यार्थी हैं जिन्होंने कभी जीवन में मैथ नहीं पढ़ी है, और यहाँ पर वे भी विद्यार्थी हैं जो हमेशा मैथ ही पढ़ते हैं। ठीक है, तो उनके लिए मैथ आसान हो जाएगी, लेकिन बाकी कुछ सब्जेक्ट कठिन हो सकते हैं। आपके लिए मैथ थोड़ी सी कठिन है तो बाकी सब्जेक्ट आसान है। ठीक है, तो वो एवरेज लेकर चलते हैं। तो मैथ में आसान और कठिन दोनों तरीके के प्रश्न होते हैं और मीडियम के भी प्रश्न होते हैं। तो देखिए दोस्तों, आपको जो है मीडियम तक तो पहुंच ही जाना है, कठिन वाला देखिए दोस्तों कठिन वाला अगर नहीं भी होता है तब भी कोई बात नहीं, आप पंद्रह स्कोर कर लीजिए मैथ में, काम हो गया आपका। ठीक है, तो चलिए ये आप समझ गए। अगर मैं कहूं कि पंद्रह प्रतिशत है, इसको आप भिन्न में बदलिए तो क्या करेंगे, पंद्रह, और देखिए फिर वही आपको सीधे सीधे, बाकी लोग सीधे सीधे बता ही देते हैं कि सौ से भाग कर दीजिए, तो सौ से भाग का मतलब यही होता है, प्रतिशत का मतलब एक बटे सौ, तो एक बटे सौ से आपने गुणा कर दिया तो फिर हो गया आपका पंद्रह बटे में सौ। आप काटेंगे तो पांच तिया पंद्रह, पांच दूनी दस और जीरो बीस पच्चीस सौ, तीन बटे में बीस। ठीक है, ये आपका हो गया भिन्न में। इसी तरीके से अगर चालीस है, चालीस प्रतिशत, तो आपने क्या किया, चालीस बटे में सौ कर दिया, यही तो हो रहा है, बटे में सौ किया, जीरो से जीरो कटा, और देखिए चार बटे में दस, दो दूनी चार और दो पच्चे दस, मतलब दो बटे में पांच। <clears throat> ठीक है, ये आप समझ गए। तो देखिए इसका अर्थ क्या है, जैसे आपने पच्चीस प्रतिशत लिया, ठीक है, तो अब देखिए हमने बताया कि पच्चीस जो भी प्रतिशत होता है हमेशा सौ में होता है। ठीक है, तो अब देखिए सौ का ये चौथा भाग है पच्चीस, अगर आप सौ को पच्चीस पच्चीस के टुकड़े में बांटिए तो चार टुकड़े बनेंगे और ये उन चार टुकड़े में से एक है। तो देखिए कुल चार टुकड़े बने और चार टुकड़े में से एक है, भिन्न में बदला आपने, पता चल गया कि पच्चीस प्रतिशत क्या है, चार टुकड़ों में से एक टुकड़ा है पच्चीस प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, बस अब आगे चलते हैं। आपने देख लिया कि अगर प्रतिशत दिया है तो उसको भिन्न में कैसे बदलेंगे, ये आप समझ गए। सौ से भाग कर दीजिए या इसी प्रतिशत की जगह पर एक बटे सौ से गुणा कर लीजिए, बात वही हो जाएगी। ठीक है, चलिए अब हम आगे चलते हैं। अब देखते हैं कि भिन्न को प्रतिशत में कैसे बदलें।
भिन्न को प्रतिशत में कैसे बदलें, बिल्कुल ये तो बहुत ही जरूरी चीज है। जैसे मान लीजिए मैंने आपको तीन बटे चार दे दिया और कहा कि इसी को आप प्रतिशत में बदल दीजिए, तो आपको मेरे दोस्तों कुछ नहीं करना है, आपको सीधे सीधे इसमें सौ से गुणा कर देना है। क्या करना है, सौ से गुणा। देखिए प्रतिशत को भिन्न में बदलने के लिए सौ से भाग किया आपने, ठीक है, प्रतिशत को भिन्न में बदलने के लिए सौ से भाग किया, भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुणा कर दीजिए। समझ गए आप? अब देखिए कैसे होगा, चार से सौ को आप काटेंगे तो पच्चीस चौके सौ, तो तीन गुणे में पच्चीस। अब ये प्रतिशत आपका लग जाएगा, क्यों? क्योंकि अब आपने इसको प्रतिशत में बदल लिया है, तो पच्चीस तिया पचहत्तर प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, बिल्कुल आप समझ गए। तीन बटे चार का मतलब आपने क्या समझा कि चार भाग है, इसमें से तीन भाग निकाला गया है, ठीक है, तभी तो ऊपर तीन आया और नीचे चार आ गया, ये आपने भिन्न में बदल लिया। ठीक है, अब आप सोचिए कि चार भाग, सौ का चार भाग करिए तो कितना हो जाएगा, पच्चीस पच्चीस का चार भाग बनेगा। ठीक है, चार में से आपने तीन भाग ले लिया तो पच्चीस तिया पचहत्तर, तो आपका आ गया ना पचहत्तर प्रतिशत। कॉन्सेप्ट से भी समझिए कैसे आपको लगाना है, उससे भी समझिए। ठीक है, तो तीन बटे चार में सौ से आपने गुणा किया तो आपका पच्चीस प्रतिशत हो गया। तीन बटे चार का मतलब भी आपने समझा कि कुल चार था उसमें से तीन लिया गया है। ठीक है, अब देखिए आप जैसे प्राप्तांक और पूर्णांक अपना निकालते हैं, परीक्षा जब आप पास कर लेते हैं तो कितना अंक आपको मिला ये निकालते हैं, बिल्कुल हाई स्कूल इंटरमीडिएट में आपने बहुत निकाला होगा। ठीक है, तो देखिए मान लीजिए अभी आपके पास 150 टोटल आपका गुणांक है जो परीक्षा आप देने वाले हैं, इसमें मान लीजिए आपको 120 मिला। ठीक है, तो अब इसको समझिए, इसको भिन्न में आप कैसे बदलेंगे कि कुल 150 था और उसमें से 120 आपको मिला, तो कुल कहाँ लिखा जाता है, नीचे, और 120 आपको मिला तो 120 आपने ऊपर लिख दिया, मतलब 150 में से 120 आपने लिया। ठीक है, अब इसी को आपको प्रतिशत में बदल लेना है तो गुणे आपने 100 कर दिया। ठीक है, तो जीरो से जीरो कट गया और देखिए पांच तिया पंद्रह और बीस पंजे सौ। ठीक है, तो ये कितना हो गया बारह बटे तीन और गुणे बीस और तीन चौके बारह, तो बराबर बीस चौका अस्सी। आपने इसको प्रतिशत में बदल लिया है सौ से गुणा करके, तो आप यहाँ प्रतिशत लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा। ठीक है, आप अगर ये डेढ़ सौ में एक सौ बीस अंक लाते हैं तो ये आपका कितना प्रतिशत हो जाएगा, अस्सी प्रतिशत हो जाएगा। ठीक है, ये आप समझ गए। प्राप्तांक पूर्णांक कैसे आप निकालते हैं, जैसे हाई स्कूल में आपने कितना अंक प्राप्त किया, मान लीजिए आपने चार सौ अंक प्राप्त किया हाई स्कूल में, तो आप जानते हैं हाई स्कूल का पूर्णांक कितना होता है, छह सौ होता है। तो आपने छह सौ में चार सौ प्राप्त किया, मतलब छह सौ भाग में से चार सौ, तो चार सौ बटे में छह सौ, और गुणे भिन्न में बदलना है तो सौ से गुणा कर दिया, सौ से दो जीरो ये कट गया, आप इसको काट लीजिए, कट जाए पूरा।
तो बिल्कुल नहीं कटेगा। तो कैसे, दो तिया छह, दो दूनी चार, दो सौ हो गया, दो सौ बटे तीन। अब इसको आप दशमलव में काट सकते हैं, तो आपका प्रतिशत कैसे आज आपका जो है प्रतिशत दशमलव में आ जाएगा। कैसे, तीन छक अट्ठारह और फिर तीन छक अट्ठारह दशमलव छह छह, ठीक है, छाछठ दशमलव छह छह प्रतिशत बन जाएगा। ये आप एकदम समझकर चलिएगा, ठीक है दोस्तों। और इसी का आप फार्मूला क्या लगा देते हैं, फार्मूला आप लगा लेते हैं कि प्राप्तांक, ठीक है, प्राप्तांक बटे पूर्णांक और गुणे सौ, यही तो आप फार्मूला लगा लेते हैं। तो प्राप्तांक आपका ऊपर, पूर्णांक आपका नीचे, मतलब पूर्णांक में से ही तो प्राप्तांक मिला है और गुणे सौ। ये आपका बेसिक तरीका एकदम हो गया प्रतिशत निकालने का और भिन्न को प्रतिशत में बदलने का, ठीक है दोस्तों। अब आगे चलते हैं। आपको अगर ये क्लास समझ में आ रही हो तो बिल्कुल एक बार सेशन को लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए कुछ अभ्यास प्रश्न हम करते हैं इसी से संबंधित, ठीक है। आप जानते हैं 25 को भिन्न में बदलना है तो क्या करना है, कुछ नहीं, 25 और प्रतिशत का मतलब क्या होता है, एक बटे में सौ, या आप सीधे सीधे 25 अगर प्रतिशत में है तो बटे में सौ दे दीजिए, भाग कर दीजिए, बस हो गया यही आपका। तो 25 बटे में सौ ये भी हुआ। अब आप काटेंगे तो 25 चौका सौ, एक बटे में चार, ये आपका उत्तर हो जाएगा। इसी तरीके से तीन बटे चार को भिन्न में बदलिए तो आप जानते हैं जब भिन्न हो और प्रतिशत में बदलना है, सॉरी माफ कीजिएगा, तीन बटे चार को प्रतिशत में बदलिए तो भिन्न को प्रतिशत में कैसे बदलना है, तीन बटे चार गुणे सौ, तो चार और पच्चीस चौका सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर प्रतिशत। ये आपका एकदम आसान सा सवाल और इसी तरीके से आपकी परीक्षा में पूछा भी जाता है। अब यहां समझिए, पच्चीस दो सौ पचास का कितना प्रतिशत है, आराम से पच्चीस दो सौ पचास का कितना प्रतिशत है, इसका मतलब ये 25 कितने में से लिया गया है, 250 में से लिया गया है। 25 250 का कितना प्रतिशत है, जैसे आपने 600 में 400 लिया, 400 प्राप्त किया तो 400 600 का कितना प्रतिशत, यही तो आप पूर्णांक प्रतिशत निकालते हैं। तो 25 250 का तो क्या करेंगे, 25 लिया गया कितने में से, 250 में से, आपके पास भिन्न आ गई। अब इसको प्रतिशत में आप बिल्कुल बदल सकते हैं गुणे में 100 करके। अब ये हो गया आपका प्रतिशत। अब इसको क्या करेंगे, ये एक काट दिया और 25 से 25 काट दिया तो आपके पास बचा 10, ठीक है। तो 25 250 का कितना प्रतिशत है दोस्तों, 10 प्रतिशत है, ठीक है। ये देखिए कितना आसानी से आप सवाल हल कर ले रहे हैं। आगे चलते हैं, 500 का 80 प्रतिशत कितना होगा, तो भैया आप जानते हैं कि का का मतलब क्या होता है, का का मतलब होता है गुणा, ठीक है, का का मतलब होता है गुणा। तो 500 का 80 प्रतिशत, तो आप क्या कर देंगे, 500 का मतलब गुणा 80 प्रतिशत कितना होगा, 500 का 80 प्रतिशत कितना होगा, तो फिर आप समझिएगा कि इसी 500 को आप क्या, 500 ये हो गया, अस्सी प्रतिशत को आप कितना भिन्न में लिख सकते हैं? तो अस्सी और बटे में सौ, यही तो होगा। अस्सी को आपने भिन्न में बदल लिया, क्योंकि आपको बताना है कि कितना होगा वो प्रतिशत में तो बताना नहीं है, तो आपने अस्सी को भिन्न में बदल लिया। अब देखिए इसको काट लीजिए, जीरो से ये दोनों जीरो कट गया तो कितना हो गया, पांच अट्ठे चालीस और ये शून्य, तो कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा। पांच सौ का अस्सी प्रतिशत कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा। मैं कहूं दो सौ का बीस प्रतिशत कितना हो जाएगा, तो आप क्या करेंगे, दो सौ का बीस प्रतिशत तो दो सौ गुणे बीस प्रतिशत, और आप जानते हैं कि बीस प्रतिशत को आप कितना लिख सकते हैं, दो सौ गुणे बीस प्रतिशत को बीस बटे में सौ लिख सकते हैं, तो दो जीरो आपने यहां से काट दिया, बीस दूनी चालीस। ठीक है दोस्तों, तो कितना हो गया आपका, दो सौ का बीस प्रतिशत कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। बड़े आराम से आप समझ गए हैं। आइए अगला प्रश्न हम हल करते हैं। एक गांव की जनसंख्या 600 है, गांव में कुल कितने लोग रह रहे हैं, 600, उसमें 40 प्रतिशत महिलाएं हैं, तो महिलाओं की संख्या बताइए। मतलब आप समझिएगा कि 600 में 40 प्रतिशत महिलाएं हैं, मतलब 600 का 40 प्रतिशत जो है वो क्या है, महिला संवर्ग है। तो 600 का 40 प्रतिशत अगर हम महिला निकालें तो क्या हो जाएगा, महिला बराबर 600, इन 600 का 40 प्रतिशत महिलाएं हैं, तो बिल्कुल आप निकाल लीजिए, अब तो आपके पास आसान हो गया। 600 का मतलब गुणा 40 प्रतिशत का मतलब क्या हो जाएगा, 600 गुणे 40 बटे 100। आपने दो जीरो काटा और आपने लगाया छह चौक चौबीस, दो सौ चालीस। महिलाओं की संख्या कितनी हो गई, 240 हो गई। अब आपसे पूछा जाए कि पुरुषों की संख्या बताइए, तो आप कुछ नहीं, 600 माइनस दो सौ चालीस, अब आप घटा लिए तो 360। ठीक है दोस्तों, बड़े आराम से आपको पता चल गया कि इतने जो है गांव में पुरुष हैं। ठीक, ये आराम आराम से समझकर चलिएगा। 600 में 40 प्रतिशत महिलाएं, मतलब 600 का 40 प्रतिशत क्या है, महिला है, तो 600 का 40 प्रतिशत आपने निकाल लिया बड़े आराम से। आगे समझिए, एक देखिए हम प्रश्नों को ज्यादा करा रहे हैं ताकि आपको समझने में थोड़ी सी आसानी हो जाए। ठीक है, ये तो अभी एकदम साधारण से प्रश्न है, इसके आगे जाकर के आपको और भी प्रश्न इसमें मिलने वाले हैं, क्योंकि प्रतिशत एक बहुत बड़ा टॉपिक है। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको आगे भी मिलेगा, अभी इसमें बहुत सारे प्रश्न हैं। ठीक है, चलिए, हाँ एक और सूचना कि कल रविवार है तो कल क्लास मैथ की बंद रहेगी। ठीक, देखिए एक परीक्षा में 80 प्रतिशत विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए। कितने प्रतिशत? 80 प्रतिशत उत्तीर्ण हुए। अब देखिए यदि परीक्षा में 1600 विद्यार्थी बैठे तो कुल विद्यार्थी कितने थे? कुल विद्यार्थी सोलह सौ, ठीक है। और कितने उत्तीर्ण हुए? अस्सी प्रतिशत। उत्तीर्ण विद्यार्थी कितने हो गए? अस्सी प्रतिशत, ठीक है। अब आप समझिएगा कि ये 80 प्रतिशत किसका है? 1600 का ही तो है, जो कुल विद्यार्थी थे उन्हीं का 80 प्रतिशत है। तो कुल कितने विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए? तो यही प्रतिशत जो है इसी को आपको बदल देना है कैसे? संख्या में। तो आप क्या करेंगे, इस 1600 का 80 प्रतिशत विद्यार्थी क्या हुए? उत्तीर्ण हो गए हैं, ठीक है। इसी 1600 में से तो 80 प्रतिशत उत्तीर्ण हुए हैं, तो उत्तीर्ण विद्यार्थी क्या हो जाएगा? 1600 का 80 प्रतिशत, यही उत्तीर्ण विद्यार्थी हो गए। तो आप क्या करेंगे, 1600 गुणे 80 और बटे में 100, दो जीरो आपने काट दिया। अब ये आप गुणा कर लीजिए 16 से 8 में, तो आठ छक अड़तालीस और आठ एक कम आठ चार बारह, सोलह आठ एक सौ अट्ठाईस और जीरो, बारह सौ अस्सी विद्यार्थी क्या हो गए? उत्तीर्ण हो गए, जो कि कितने थे? 80 प्रतिशत के बराबर थे। ठीक है दोस्तों, ये आप समझ गए कि 80 प्रतिशत के बराबर थे। अब आप इसको अगर जांच करना चाहते हो तो भी कि 1600 में से 1280 पास हो गए तो 1600 कहां रहेगा? नीचे, और 1280 पास हो गए तो 1280 ऊपर, और इसी को आप प्रतिशत में बदल लीजिए, 100 से गुणा कर दीजिए, आपने दो जीरो काटा, 16 से आप यहां भाग देंगे तो 16 अट्ठे एक सौ अट्ठाईस और ये जीरो, तो कितने प्रतिशत हो गया? 80 प्रतिशत हो गया। मतलब आपका उत्तर एकदम सही है। ठीक है, अब ये देखिए, ये परीक्षा में आया हुआ प्रश्न है, शायद यूपी टेट का प्रश्न है ये। ठीक है, तो देखिए इसमें जो है समझिए कि इसको क्या करना है, शून्य दशमलव दो पांच एक सौ पच्चीस का कितना प्रतिशत है, तो आप समझिए 125 का कितना प्रतिशत है, मतलब ये जो दो दशमलव दशमलव दो पांच है ये किसका भाग है? इसी 125 का भाग है। ठीक है, तो 125 में से 2.5 का बताना है प्रतिशत, तो आप क्या करेंगे, नीचे लिखेंगे 125 और ऊपर 0.25। यही आपको समझना है कि ये जो दो दशमलव पांच दशमलव दो पांच है ये किसका भाग है? 125 का भाग है। ठीक है, तो उसी इसी के परिप्रेक्ष्य में ये क्या पूछा जा रहा है कि इसका अनुपात बताइए, तो आप क्या करेंगे, दशमलव दो पांच एक सौ पच्चीस का कितना प्रतिशत है, तो आपने इसको भिन्न में बदल लिया, 125 को नीचे लिखा और दशमलव दो पांच को ऊपर लिख दिया। और अब इसको प्रतिशत में बदलना है तो आप जानते हैं भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए 100 से गुणा कर दिया जाता है। तो साथियों आपने 100 से गुणा किया तो ये दशमलव कितना अंक खिसकेगा, ये सारी चीजें इसीलिए आपको पहले पढ़ा दी गई हैं। तो दो अंक दाहिनी तरफ खिसक जाएगा गुणा करने पे, बाईं तरफ भाग करने पे जाता है। तो दाईं तरफ दो अंक खिसका तो कितना बचा 25, और नीचे आपका 125 और 100 तो अब खत्म हो गया है ना। और यहां पर आप क्या लगा देंगे, प्रतिशत लगा देंगे, क्योंकि यहां 100 से आपने गुणा किया तो प्रतिशत लग गया आपका।
अब देखिए पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, तो आपका कितना हो गया, एक बटे पांच प्रतिशत है। समझ गए आप, एक बटे पांच प्रतिशत। अब इसी को आप चाहें तो भाग देकर दशमलव में काट लीजिए, तो कैसे कटेगा, दशमलव जीरो दो, ठीक है, दशमलव जीरो दो। एक बार भाग देके आप लोग देख लीजिएगा जरूर, ठीक है, नहीं तो ऐसा ना हो कि ये गलती हो जाए, ठीक, क्योंकि ये गलत हो ही गया हमें लग रहा है। कैसे, अब आप अगर देखिए उत्तर की जांच आपको कैसे करना है, कभी-कभी ऐसा करना भी जरूरी है, ठीक है। अब देखिए उत्तर की जांच आप करिए, गुणे सौ ऊपर और गुणे सौ नीचे, तो ये दो बटे सौ हो जाएगा और इसको आप काटेंगे तो कितना हो जाएगा, पांच नहीं पचास हो जाएगा, ठीक है। तो उत्तर की जांच भी आप कर सकते हैं। इसीलिए दोस्तों बेसिक चीजें आपको समझना अति आवश्यक हो जाता है, ठीक है। तो आप एक बटे पांच का क्या लिखेंगे, शून्य दशमलव दो प्रतिशत, समझ गए आप। तो इतना प्रतिशत है, दशमलव दो पांच एक सौ पच्चीस का कितना प्रतिशत है, शून्य दशमलव दो प्रतिशत, या इसी को एक बटे पांच प्रतिशत आप लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये क्लास आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। अगर आपको क्लास समझ में आ रही है तो जरूर बताइएगा कि क्लास आपको समझ में आ रही है। और बेसिक से इसीलिए पढ़ाया जा रहा है कि जो भी साथी हमारे जुड़े हैं जिनको मैथ नहीं आती है वो यहाँ से पढ़ सकें, ठीक है। अब आगे आपको प्रतिशत के जो अन्य प्रकार हैं, जो अन्य प्रकार के प्रश्न आपको मिलते हैं वो बताए जाएंगे। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलेंगे फिर सोमवार को एक और मैथ की क्लास के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।